Hello everyone, welcome to our class AS technique make your mind sharp पर। तो सर ये तो लगवा दीजिए metrology. अब वॉइस आ रही है? जो हमारी फर्स्ट वीडियो थी metrology की, उसमें कुछ स्टूडेंट बोल रहे थे कि मैम जो आंसर है वो गलत है, तो मैंने किसी को जो है, अ, कुछ स्टूडेंट को रिप्लाई भी किया था कि इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, तो जो हम लोग जो है गलत आपको नहीं बताते हैं, हमने आपको आंसर दिए हैं। कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स हो जाती हैं कि जो आंसर होते हैं वो गलत हो जाते हैं, या जो क्वेश्चन होता है इंग्लिश में सही होता है, हिंदी में गलत हो जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग जो है, अ, खुद से भी कीजिए, जो हम, अ, ऑब्जेक्टिव जो भी mcq हम दे रहे हैं, एक बार आप लोग खुद से भी रीड कीजिए कि जो हम mcq दे रहे हैं वो सही है या नहीं है। ठीक है, उसके आंसर्स एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा, कुछ, अ, जो है प्रॉब्लम हो जाती है कभी-कभी, तो कोई दिक्कत नहीं है। उसमें हमने जो है, अ, दो तीन बच्चों को जो है रिप्लाई भी किया था कि जो आंसर है वो सही है या जो इसका आंसर होगा वो क्या होगा। ठीक है, तो जो हम metrology की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं उसमें जो चैप्टर्स हैं वो बहुत ही लेंदी हैं, तो हम जो है टॉपिक वाइज स्टार्ट करेंगे metrology में। ठीक है, तो आज हम जो है मेजरमेंट ऑफ सरफेस, जो मेजरमेंट ऑफ सरफेस रफनेस है उसमें एक टॉपिक है स्टाइलिश प्रोब इंस्ट्रूमेंट क्या होते हैं, स्टाइलिश प्रोब इंस्ट्रूमेंट। तो जल्दी से सभी लोग शेयर कर दीजिए, जितने ज़्यादा लोग होंगे उतना ही मज़ा आएगा आज metrology की क्लास पढ़ने में।
ठीक है, तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम पढ़ेंगे स्टाइलिश प्रॉब इंस्ट्रूमेंट होते क्या हैं। ये जो है थ्री टाइप्स के होते हैं। पहला है Tomlinson surface meter and the second one is Taylor Hobson Telesurf या प्रोफेलोमीटर। ठीक है, ये थ्री टाइप्स के होते हैं स्टाइलिश प्रॉब इंस्ट्रूमेंट। ठीक है, अब हम इसको जो है डिटेल में समझेंगे। तो ये है Tomlinson surface meter. Tomlinson surface meter ये डायग्राम है, ये इसका डायग्राम है। तो हम पहले डायग्राम को समझेंगे, फिर आपको इसमें जो है आपको थ्योरी भी बताएंगे कि इसको जो है वर्किंग कैसे होती है, इसका कंस्ट्रक्शन क्या है। ठीक है, तो टॉमलिंसन सरफेस मीटर जो हमें सरफेस की जो रफनेस होती है या जो इरेगुलरिटीज़ होती हैं, अनइवन इरेगुलरिटीज़ होती हैं सरफेस की, उसको चेक करने के लिए जो है हम टॉमलिंसन सरफेस मीटर का यूज़ करते हैं। ठीक है, इसमें क्या होता है, ये एक स्टाइलिश लगा हुआ होता है, एक स्टाइलिश होता है जो क्या करता है, वर्टिकल मूवमेंट करता है, अपवर्ड और डाउनवर्ड वर्टिकल मोशन करता है। इसमें क्या होता है, स्टाइलिश लगा हुआ होता है। एक जो नीचे होता है ये क्या है, डायमंड प्रॉब, डायमंड प्रॉब लगा हुआ होता है जिसका जो रेडियस होता है वो टू माइक्रोन होता है। ठीक है, टू माइक्रोन होता है। इसमें क्या होता है, एक स्टाइलिश और फिक्स्ड रोलर, ये क्या है, फिक्स्ड रोलर है, ये क्या है, फिक्स्ड रोलर है। और ये क्या है, क्रॉस रोलर लगा हुआ है, क्रॉस रोलर लगा हुआ है। फिक्स्ड रोलर और स्टाइलिश के बीच में क्या लगा हुआ होता है, क्रॉस रोलर लगा हुआ होता है, जिसकी सहायता से जो हमारा स्टाइलिश है वो अपवर्ड और डाउनवर्ड मूवमेंट कर सकता है, वर्टिकल मोशन कर सकता है। ठीक है, वर्टिकल मोशन कर सकता है। देन इसमें क्या लगी रहती है, इसके बाद जो फिक्स्ड रोलर के बाद आर्म लगी होती है जो ऊपर मोशन और डायरेक्ट नीचे मोशन, डाउनवर्ड मोशन में भी क्या करती है, इसको हेल्प करती है कि वो वर्टिकल और जो इरेगुलरिटीज़ होती हैं सरफेस पर, जो अपवर्ड और फिर डाउनवर्ड ऐसे जो है मोशन होते हैं, वर्टिकल मोशन होते हैं, उनको हैंडल या जो कंट्रोल करने के लिए आर्म लगा दी जाती है, जिससे वो आसानी से क्या कर सकते हैं, ऊपर नीचे मूव कर सकते हैं। इसमें जो है स्प्रिंग लगी हुई होती है, एक साइड जो है लीफ स्प्रिंग लगी हुई होती है, एक स्प्रिंग जनरली स्प्रिंग लगी रही होती है, जिससे जो है जिसकी सहायता से ये भी क्या कर सकता है, आसानी से ऊपर नीचे मूव कर सकता है। नेक्स्ट इसमें क्या लगा हुआ होता है, ये क्या है, हमारी जो भी इरेगुलरिटीज़ होती हैं सरफेस पर।
जो भी इरेगुलरिटीज़ या अनइवन टेक्सचर होता है सरफेस का, वो हमें क्या मिलता है, इस प्रोफाइल के रूप में मिलता है। यहाँ पर एक जो है स्मोक्ड ग्लास लगा हुआ होता है जिसमें हमें प्रोफाइल दिखती है। जो भी इरेगुलरिटीज़ और अनइवन होते हैं सरफेस पर, उसको इसको हम क्या कर सकते हैं, इसमें देख सकते हैं, स्मोक्ड ग्लास में देख सकते हैं। इसमें प्रोफाइल बनती है, इसमें क्या करती है, प्रोफाइल बनती है, जिसको हम प्रोफाइल प्रोजेक्टर से देख सकते हैं। ठीक है, इसको हम किस में देख सकते हैं, प्रोफाइल प्रोजेक्टर में देख सकते हैं। हंड्रेड टाइम्स और टू हंड्रेड जूम इन और इनलार्ज करके जो भी इरेगुलरिटी, छोटी से छोटी जो इरेगुलरिटीज़ होती हैं सरफेस पर, उसको हम प्रोफाइल प्रोजेक्टर की सहायता से जूम इन करके या इनलार्ज करके देख सकते हैं। ठीक है, हंड्रेड टाइम्स टू हंड्रेड जो है जूम करके हम जो भी सरफेस पर इरेगुलरिटीज़ होती हैं उसको हम इसमें देख सकते हैं, किसमें, स्मोक्ड ग्लास में देख सकते हैं। ठीक है, तो यही होता है टॉमलिंसन सरफेस मीटर। जो हमारी सरफेस पर इरेगुलरिटीज़ होती हैं, जो वैलीज और हिल्स होते हैं, उनमें जो इरेगुलरिटीज़ होती है इसमें हम जो है देख सकते हैं। वर्टिकल मोशन से जो हमारी इरेगुलरिटीज़ हैं वो इसमें दिखती हैं, हमारी स्मोक्ड ग्लास में दिखती हैं, जिसकी सहायता से एक उसमें जो है प्रोफाइल प्रोजेक्टर लगा हुआ होता है, जिसमें हम जूम इन या इनलार्ज करके जो भी हमारी इरेगुलरिटीज़ हो रही हैं सरफेस पर उसको हम आसानी से देख सकते हैं। ठीक है, तो यही होता है हमारा टॉमलिंसन सरफेस मीटर। नेक्स्ट हम इसकी थ्योरी देखेंगे। तो टॉमलिंसन सरफेस मीटर क्या होता है, जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट है वो इंग्लिश में पढ़ सकते हैं और जो हिंदी मीडियम के हैं वो हिंदी में देख सकते हैं। तो टॉमलिंसन सरफेस मीटर क्या होता है, this is a mechanical optical instrument होता है। ये एक मैकेनिकल और ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, डिजाइंड बाय डॉक्टर टॉमलिंसन। किसके द्वारा डिजाइन किया गया है, डॉक्टर जो है टॉमलिंसन के द्वारा किया गया है, of the National Physics Laboratory of the UK. UK की जो नेशनल फिजिक्स लैबोरेटरी है उसमें क्या किया गया है, डॉक्टर टॉमलिंसन ने टॉमलिंसन सरफेस मीटर को डिजाइन किया था। The sensing element, the sensing element is the stylus. इसमें स्टाइलिश लगा हुआ होता है जो क्या करता है, अप एंड डाउन मोशन करता है, which moves up and down, जो डिपेंड किस पे होता है, irregularities of the work piece surface. जो भी हम सरफेस की या टेक्सचर की जो भी इरेगुलरिटीज चेक कर रहे हैं उसको किस में करते हैं, अप एंड डाउन जो भी इरेगुलरिटीज होती हैं सरफेस पर, स्टाइलिश लगा हुआ होता है, नीचे सरफेस होता है, अभी आपने देखा डायग्राम हमने समझा, ठीक है। Irregularities of the work surface, तो stylus constant to move only in the vertical direction. जो स्टाइलिश होता है वो किसमें मूव करता है, सिर्फ वर्टिकल ही डायरेक्शन में मूव करता है, ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मूव नहीं करेगा, क्योंकि जो है वर्टिकल जो इरेगुलरिटीज हिल्स और वैलीज होती हैं वो ऐसे होती हैं, ठीक है। ये सिर्फ वर्टिकल डायरेक्शन में मूव करेगा, किसके द्वारा, एक इसमें लीफ स्प्रिंग लगी हुई होती है और एक कॉइल स्प्रिंग लगी हुई होती है, इन दोनों के सपोर्ट के द्वारा क्या करता है, वर्टिकल डायरेक्शन में मूव कर सकता है। तो यही होता है टॉमलिंसन सरफेस मीटर, जिसमें हम इरेगुलरिटीज और जो टेक्सचर, अनइवन टेक्सचर होता है सरफेस का, उसको चेक कर सकते हैं, उसको मेज़र कर सकते हैं, ठीक है। तो टॉमलिंसन सरफेस मीटर यही होता है। नेक्स्ट है these are combined forces hold up. उसी के आगे जो हमने अभी वर्किंग देखी, तो वर्किंग के आगे जो आ, उसकी में थ्योरी है, तो ये है these two combined forces hold a cross roller in position between stylus and fixed roller. तो जो स्टाइलिश और फिक्स्ड रोलर के बीच में क्या था, हमारा क्रॉस रोलर लगा हुआ होता है, जिसके द्वारा वो क्या कर सकता है, वर्टिकल मोशन कर सकता है। एन आर्म इज अटैच्ड, जो आर्म होती है वो किससे अटैच्ड होती है, क्रॉस्ड रोलर से अटैच्ड होती है। And carries a diamond tip, इसमें क्या होता है, स्टाइलिश में क्या लगा रहता है, एक डायमंड प्रोब लगा हुआ होता है। तो जो डायमंड टिप होती है वो profile of the work piece on the smoke glass sheet. तो जो इरेगुलरिटीज होती हैं सरफेस पर, वर्क पीस पर, जिसको हम वर्क पीस करते हैं, वर्क पीस पर जो भी टेक्सचर और जो भी इरेगुलरिटीज होती हैं सरफेस पर, वो हमें कहाँ दिखती हैं, स्मोक्ड ग्लास शीट पर जो है प्रोफाइल बनती है, ठीक है। तो जो ग्लास शीट होती है वो transferred to an optical projector and magnified further. तो जो ग्लास शीट पर जो प्रोफाइल बनती है, स्मोक ग्लास शीट पर जो भी प्रोफाइल बनती है, उसको हम किस में देखते हैं, ऑप्टिकल प्रोजेक्टर। एक प्रोजेक्टर लगा हुआ होता है, प्रोफाइल प्रोजेक्टर लगा हुआ होता है, जिसमें हम क्या करते हैं, जूम इन करके और इनलार्ज करके 100 टाइम्स 200 टाइम्स हम देख सकते हैं। छोटी छोटी जो इरेगुलरिटीज होती हैं सरफेस पर, उसको भी क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है, ये है टेलर हॉब्सन टेलीसर्फ। सेकंड क्या है, टेलर हॉब्सन टेलीसर्फ। ये स्टाइलिश प्रॉफ इंस्ट्रूमेंट का सेकंड पार्ट है, टे-, टेलर हॉब्सन टेलीसर्फ, ठीक है। इसको भी क्या करते हैं, हम क्या करते हैं, इसमें वर्किंग समझते हैं। तो इसमें क्या होता है, पहले हम ये वाला डायग्राम समझते हैं, देन हम ये वाला डायग्राम समझेंगे। तो इसमें क्या होता है, ये एक स्टाइलिश लगा हुआ होता है। क्या होता है, इसमें एक स्टाइलिश लगा हुआ होता है, जो अभी हमने देखा उसमें टॉमलिंसन सरफेस मीटर में इसमें स्टाइलिश लगा हुआ होता है। इसमें पूरा वही होता है, स्टाइलिश लगा हुआ होता है, वर्टिकल मोशन करता है और इसकी जो नीचे, अ, जो है डायमंड प्रॉब लगी हुई होती है जो इरेगुलरिटीज़ और सरफेस टेक्सचर को मेज़र करती है, ठीक है। इसमें एक स्किड भी लगा हुआ होता है। क्या होता है, एक स्किड लगा हुआ होता है। स्किड क्या करता है, कुछ इस, अ, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मूव करता है, हॉरिजॉन्टल मोशन में मूव करता है। तो इसमें क्या होता है, जो हमारा, अ, स्टाइलिश होता है वो भी हॉरिजॉन्टल मोशन में मूव करता है और जो स्किड होता है वो भी क्या करता है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मूव करता है, ठीक है। तो इसमें तो कोई, अ, दिक्कत नहीं है कि जो हॉरिजॉन्टल कर रहा है अच्छी बात है, हॉरिजॉन्टल कर रहा है। लेकिन अगर ये जो है वर्टिकल डायरेक्शन में ये क्या करे, इसमें क्या लगा रहा होता है, एक पीवॉट लगा हुआ होता है। क्या लगा हुआ होता है, एक पीवॉट लगा हुआ होता है, जो किसके ऊपर होता है, आर्मेचर के लग-, ऊपर लगा हुआ होता है। ये हमारी जो लाइन दिख रही है आपको, ये क्या है, आर्मेचर लगा हुआ होता है। इसी के ऊपर क्या होता है, एक पीवॉट इस तरह से लगा हुआ होता है। ये क्या है, ई शेप्ड स्टैंपिंग है, ई शेप्ड स्टैंपिंग है। इसकी जो दोनों साइड क्या लगी हुई है, कॉइल्स लगी हुई हुई हैं। क्या लगी हैं, कॉइल्स लगी हैं, ठीक है। ये हमारा पूरा टेक्सचर, ये हमारा पूरा जो है डायग्राम है, पहला डायग्राम है जिसमें ई शेड स्टैंपिंग लगी हुई है, आर्मेचर लगा हुआ है, आर्मेचर के ऊपर पिवोट लगा हुआ हो और नीचे क्या है, स्टाइलिश लगा हुआ हो और जो क्या है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। क्या कर रहा है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ठीक है। अगर ये वर्टिकल डायरेक्शन में मूव करे, क्या करे, अगर ये वर्टिकल डायरेक्शन में मूव करे तो जो आर्मेचर और उसके ऊपर जो पिवोट है वो क्या करेगा, अपवर्ड और डाउनवर्ड डायरेक्शन में भी क्या करेगा, मूव करेगा, ठीक है। इसमें जो आर्म लगी हुई है, आर्मेचर लगा हुआ है, तो उसमें क्या करेगा।
अगर जो आर्म है कुछ इस तरह से मूव हो सकता है और इस तरह से मूव हो सकता है। जो हमारा आर्म है वो क्या है, इस तरह से डाउनवर्ड डायरेक्शन में भी मूव हो सकता है और अपवर्ड डायरेक्शन में भी मूव हो सकता है। तो उसके कारण क्या हो जाता है, इनके बीच में क्या हो जाता है, एक एयर गैप आ जाता है। क्या आ जाता है, एयर गैप आ जाता है। तो एयर गैप के कारण एयर गैप क्या करता है, रिड्यूस करता है और इंक्रीज करता है। क्या करता है, रिड्यूस एंड इंक्रीज करता है, ठीक है, रिड्यूस एंड इंक्रीज करता है। तो अगर हमारा आर्मेचर इस तरह से होगा तो हमारा जो एयर गैप है वो डिक्रीज हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा जो हमारा एयर गैप है। अगर यहाँ से डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है हमारा आर्मेचर तो यहाँ से क्या होगा, अपवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। अगर यहाँ से डाउनवर्ड जा रहा है तो यहाँ से क्या जाएगा, अपवर्ड डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है। तो अगर यहाँ डाउनवर्ड जा रहा है या अपवर्ड जा रहा है तो हमारे जो कॉइल है, कॉइल नंबर सेकंड है, कॉइल नंबर टू है, तो उसमें क्या होगा, करंट फ्लो होने लगेगा। लेकिन इसमें क्या होगा, इसमें नहीं होगा, क्योंकि ये क्या है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। जो हमारा आर्मेचर है वो क्या हो रहा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। अगर ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाएगा तो इसमें कोई करंट फ्लो नहीं होगी, ठीक है, इसमें कोई करंट फ्लो नहीं होगी क्योंकि ये जो है कॉइल से क्या हो रहा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। अगर ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है तो ये क्या होगा, अपवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। तो हम इसमें क्या होगा, हमारी जो पॉइंट नंबर वन है, जो कॉइल नंबर वन है, उसमें करंट फ्लो होने लगेगी और पॉइंट नंबर टू में नहीं होने नहीं होगी, ठीक है, करंट फ्लो नहीं होगी। तो इस पूरे डिस्प्लेस के कारण जो भी हमारा डिसबैलेंस्ड हो रहा है उसके लिए जो है हम इसमें जो है ऐड करते हैं एम्पलीफायर, डीमॉड्यूलेटर। इसको मेजरेबल बनाने के लिए, इन सिग्नल्स को मेजरेबल बनाने के लिए हम इसमें कुछ पार्ट्स, कुछ कंपोनेंट्स को ऐड करते हैं। एम्पलीफायर हुआ, डीमॉड्यूलेटर हुआ, तो इसमें हम जो है ऐड करके कंपोनेंट्स को जो मीटर में हमें मीटर में मिलती है और इसको हम रिकॉर्डर भी कर सकते हैं। अब हम ये वाला डायग्राम समझ लेते हैं। ये क्या है, हमारी पॉइंट नंबर वन की कॉइल है। ये क्या है, पॉइंट नंबर टू की कॉइल है। इसमें जब हम कॉइल लगाएंगे तो कुछ रेसिस्टेंस रेसिस्टर भी लगाएंगे, ठीक है, रेसिस्टेंस भी लगाएंगे।
रेसिस्टेंस भी लगाएंगे। तो इस पूरे अटैचमेंट को क्या बोलते हैं, इस पूरे अटैचमेंट को हम ऑसिलेटर बोलते हैं। और कैरियर क्या होता है, when the signals are oscillating this is called carrier, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, कैरियर बोलते हैं। ये जो है मेजरेबल सिग्नल्स नहीं है, मेजरेबल नहीं है, तो इसको हम क्या करते हैं, इसमें जो है कंपोनेंट्स को ऐड करके इन सिग्नल्स को इसमें ट्रांसफर करते हैं। जैसे एम्पलीफायर हुआ, डीमॉड्यूलेटर हुआ, फिर उन मेजरेबल जो सिग्नल्स होते हैं उनको हम मीटर और रिकॉर्डर में कर लेते हैं, रिकॉर्डर में मेजर कर लेते हैं, ठीक है। एम्पलीफायर क्या होता है, एम्पलीफायर होता है जो हमारे ऑसिलेटर से जो भी हमें सिग्नल्स मिले हैं उनको क्या करना, एम्पलीफाई करना, to amplify the carrier signals, to amplify the carrier signals. तो एम्पलीफाई के बाद हमें जो सिग्नल्स मिलते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, मॉड्यूलेटेड कैरियर बोलते हैं, ठीक है, मॉड्यूलेटेड कैरियर बोलते हैं। तो मॉड्यूलेटेड कैरियर ये भी क्या है, मेजरेबल नहीं है। क्या है ये, मेजरेबल नहीं है। कैरियर, मॉड्यूलेटेड कैरियर। फिर हम इसमें एक्स्ट्रा कंपोनेंट को ऐड करके, डीमॉड्यूलेटर को ऐड करके इन सिग्नल्स को हम मेजरेबल बनाने के लिए जो है मीटर और रिकॉर्डर में ऐड करते हैं, ठीक है। मेजरेबल बनाने के लिए हम मीटर और रिकॉर्डर में क्या करते हैं, स्मूथन बनाने के लिए, मेजरेबल सिग्नल्स बनाने के लिए, सिग्नल्स को स्मूथ बनाने के लिए हम जो है मीटर और रिकॉर्डर को ऐड करते हैं। मीटर में क्या करते हैं, इसकी जो इरेगुलरिटीज़ होती हैं सरफेस पर कि कितना अपवर्ड है कितना डाउनवर्ड है, उसको हम मीटर में जो है मेज़र कर सकते हैं, न्यूमेरिकल वैल्यू मेज़र कर सकते हैं, कितना अपवर्ड हुआ कितना डाउनवर्ड हुआ, ठीक है। और रिकॉर्डर में हम क्या करते हैं, रिकॉर्डर में जो भी सिग्नल्स होते हैं मेजरेबल बनाने के लिए हम इसमें रिकॉर्डर में क्या कर लेते हैं, ऐड कर लेते हैं इन सिग्नल्स को, ठीक है। तो यही होता है जो हमारा टॉमलिंसन था, उसमें सिर्फ हम जो है सिर्फ उसमें हम रिकॉर्ड कर सकते थे, उसमें सिर्फ हम जो क्या है हम सिर्फ प्रोफाइल प्रोटेक्टर्स प्रोजेक्टर से क्या कर सकते हैं, उसमें हम सिर्फ जो है रिकॉर्ड कर सकते थे। लेकिन इसमें हम क्या सक क्या कर सकते हैं, इसको हम न्यूमेरिकल वैल्यू भी इसकी निकाल सकते हैं कि कितना अपवर्ड हुआ कितना डाउनवर्ड हुआ, कितना अपवर्ड गया कितना डाउनवर्ड गया, इनके बीच में कितना गैप हुआ, सारा जो है हम न्यूमेरिकल वैल्यू इसमें निकाल सकते हैं।
ठीक है, तो ये हो गया टेलर हॉब्सन टेलीसर्फ। ठीक है, इसकी अब हम थ्योरी देखेंगे, थ्योरी क्या होती है। अभी हमने पूरा वर्किंग समझा, पूरा कंस्ट्रक्शन समझा। आप लोग रिप्लाई तो कर ही रहे हैं, आपको सब ऊपर से जा रहा है क्या जो भी अभी समझाया समझ में आया, जो भी समझाया? ठीक है, इसकी हम थ्योरी देख लेते हैं, टेलर हॉब्सन टेलीसर्फ। तो टेलर हॉब्सन टेलीसर्फ क्या करता है, ये सेम प्रिंसिपल होता है टॉमलिंसन सरफेस मीटर की तरह। ठीक है, ये प्रिंसिपल दोनों के सेम होते हैं, जो टेलर हॉब्सन टेलीसर्फ है और जो टॉमलिंसन सरफेस मीटर है, इन दोनों का ही क्या करते हैं। चलिए, जिसको आ गया समझ में, बहुत बढ़िया। ठीक है, टॉमलिंसन सरफेस मीटर और जो टेलर हॉब्सन टेलीसर्फ है, इन दोनों का यूज़ हम क्यों करते हैं, इन दोनों का यूज़ जो है सरफेस मेजरमेंट के लिए ही किया जाता है। ठीक है, तो जो टेलीसर्फ होता है ये एक इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट होता है, पूरा जो है सिग्नल पर वर्क करता है। अभी आपने देखा जो सर्किट डायग्राम है पूरा जो है सिग्नल पर वर्क करता है, कैरियर, मॉड्यूलेटेड कैरियर, डीमॉड्यूलेटर। ठीक है, तो this factor makes the Talysurf a more versatile instrument, can be used in any condition, metrology lab और factory shop floor. Stylus is attach to an armature. इसमें क्या था, जो स्टाइलिश होता है वो हमारा किसके जुड़ा हुआ होता है, आर्मेचर से जुड़ा हुआ होता है, जिसके ऊपर क्या होता है, पीवॉट लगा हुआ होता है, जिससे अपवर्ड और डाउनवर्ड मोशन कर सकता है। Which pivot about the centre of piece of an E shaped stamping. जो ई शेप्ड स्टैम्पिंग थी उसमें क्या था, पीवॉट लगा हुआ होता है और बीच में आर्मेचर लगा हुआ होता है। सेंटर पे क्या लगा हुआ होता है, पीवॉट। क्या लगा हुआ होता है, पीवॉट लगा हुआ होता है। ठीक है, the outer legs of E shaped, the outer legs of E shaped stamping are bound with electrical coils. जो हमारा ई शेप था उसमें जो है यहाँ पर क्या था, ए पॉइंट और बी पॉइंट दोनों साइड क्या था, कॉइल्स लगी हुई होती है, कॉइल्स लगी हुई होती है दोनों साइड। तो जो कॉइल्स होती है from a part bridge circuit, यहाँ पर हमने देखा था सर्किट डायग्राम ब्रिज सर्किट बना रहा था।
ये हमारा पॉइंट वन था, ये पॉइंट टू था। अगर हम इसमें जो है कॉइल लगा रहे हैं तो, तो रेसिस्टेंस रेसिस्टर भी लगाएंगे, ठीक है। तो the coils form a part of bridge circuit as the stylus move up down due to surface irregularities. Surface irregularities के कारण जो हमारा स्टाइलिश है वो अपवर्ड और डाउनवर्ड मोशन करेगा, तो जो आर्मेचर होगा वो क्या होगा, डिस्प्लेस्ड होगा। अगर हमारा आर्मेचर अगर हमारा आर्मेचर नीचे हो रहा है तो जो हमारा पॉइंट वन है उसमें करंट फ्लो नहीं होगी, सेकंड पॉइंट पे करंट फ्लो होगी, ठीक है। अगर हमारा जो आर्मेचर है वो पॉइंट वन पर अपवर्ड मोशन कर रहा है और पॉइंट टू पर डाउनवर्ड मोशन कर रहा है तो हमारा जो पॉइंट वन होगा उसमें जो है हमारी करंट फ्लो नहीं होगी। तो इस डिस्प्लेस के कारण क्या होगा, आर्मेचर डिस्प्लेस्ड हो जाएगा। इसलिए हम इसमें सर्किट डायग्राम का जो है यूज़ करते हैं, कैरियर, मॉड्यूलेटेड कैरियर और डीमॉड्यूलेशन लगाते हैं। अगर हमें जो है सिग्नल्स को मेजरेबल बनाना है, स्मूथ इन बनाना है, तो हम जो है इसका यूज़ करते हैं, क्योंकि ये जो है पूरा इलेक्ट्रिकल पे, जो इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट है उसी प्रिंसिपल पे क्या होता है, ये बेस होता है। तो this causes variation air gap. तो जो डिस्प्लेस हो रहा है वो किसके कारण हो रहा है, एयर गैप के कारण हो रहा है। तो एयर गैप का काम क्या होता है, रिड्यूस और इंक्रीज करना, ठीक है, रिड्यूस और इंक्रीज करना, रिड्यूस और इंक्रीज करना। अगर हम जो है डाउनवर्ड मोशन कर रहे हैं, जो हमारा पिवोट और आर्मेचर है, पिवोट सेंटर पर है, तो जो आर्मेचर है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन करेगा, तो जो हमारा एयर गैप होगा ई स्टेम और जो हमारा आर्मेचर है उनके बीच में, तो क्या होगा, उसमें जो हमारी एयर गैप है वो क्या होगी, ज़्यादा हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगी, कम हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, एक साइड इंक्रीज होगी, एक साइड रिड्यूस होगी, तो इसके कारण क्या होगा, इम्बैलेंस हो जाएगा। ब्रिज सर्किट में क्या होगा, इम्बैलेंस हो जाएगा, जो जिस साइड हमारी एयर गैप बढ़ जाएगी और एक साइड कम हो जाएगी, तो ये इम्बैलेंस हो जाएगा। This instrument has the capability to calculate and displays the display the roughness value. तो जो इंस्ट्रूमेंट, ये जो इंस्ट्रूमेंट है ये दोनों कर सकता है, ये रिकॉर्डर भी कर सकता है और न्यूमेरिकल वैल्यू भी कर सकता है, ठीक है। न्यूमेरिकल वैल्यू भी निकाल सकता है कि जो हिल्स और वैलीज पर कितना अपवर्ड और डाउनवर्ड मोशन हुआ है, ठीक है। तो ये तो हो गए हमारे टेमिल्सन तो जो है स्टाइलिश प्रोब इंस्ट्रूमेंट हो गए हैं। I hope आपको समझ में आया होगा दोनों।
नेक्स्ट है प्रोफेलोमीटर। नेक्स्ट क्या है? प्रोफेलोमीटर। ये भी, ये भी क्या है? एक स्टाइलिश प्रोब इंस्ट्रूमेंट है। क्या है? स्टाइलिश प्रोब इंस्ट्रूमेंट है। ये इसका थर्ड पार्ट है, ठीक है, प्रोफेलोमीटर। तो प्रोफेलोमीटर में क्या होता है? प्रोफेलोमीटर में भी एक स्टाइलस लगा हुआ होता है, जो इरेगुलरिटीज होती हैं सरफेस पर उसको मेज़र करने के लिए लगाया जाता है स्टाइलस को। देखो ये तीनों में स्टाइलस लगे हैं, लेकिन तीनों की वर्किंग जो है अलग-अलग है, ठीक है। इसको हम ट्रेसर भी बोलते हैं। डायमंड प्रॉब लगा हुआ होता है, यहाँ पर डायमंड प्रॉब लगा हुआ होता है, यहाँ एक स्प्रिंग लगी हुई होती है जिसके कारण वो अपवर्ड और डाउनवर्ड मोशन कर सकती है। इसमें क्या होता है, एक इंडक्शन कॉइल लगी हुई होती है और मैग्नेटिक फील्ड, इसमें एक परमानेंट मैग्नेट लगी हुई होती है। इंडक्शन कॉइल में एक परमानेंट मैग्नेट, परमानेंट मैग्नेट लगी हुई होती है, जिसके कारण जो इरेगुलरिटीज होती हैं या अनइवन जो टेक्सचर होता है वो अपवर्ड और डाउनवर्ड मोशन कर सकता है, जिसके कारण जो इसमें इंडक्शन कॉइल और जो मैग्नेटिक फील्ड है इन दोनों के कारण क्या होगा, इसमें वोल्टेज इंड्यूस्ड होगा, इंड्यूस्ड वोल्टेज, इंड्यूस्ड वोल्टेज होगा। ये एम्पलीफायर भी करता है और इंड्यूस्ड वोल्टेज, ये दोनों पर वर्क करता है। तो इसकी हम वर्किंग समझ लेते हैं। प्रोफेलोमीटर की वर्किंग क्या होती है, वर्किंग से आपको समझ में आ जाएगा कि प्रोफेलोमीटर की वर्किंग क्या होती है। तो आप प्रोफेलोमीटर एक कॉम्पैक्ट डिवाइस होता है जिसका use direct measurement of surface texture, जो भी सरफेस टेक्सचर की डायरेक्ट मेजरमेंट होती है उसका यूज़ करते हैं प्रोफेलोमीटर का, हम उसमें क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। वर्किंग प्रिंसिपल क्या होता है, व्हेन द ट्रेसेस, ट्रेसेस यानी कि स्टाइलस।
स्टाइलिश क्या करती है? Surface to be tested, move across the surface to be tested, it moves vertically up and down. Stylus का काम क्या होता है? अप एंड डाउन मोशन करना। क्या करना? अप एंड डाउन मोशन करना, वर्टिकली मोशन करना due to irregularities on the surface. जो भी सरफेस पर इरेगुलरिटीज होती हैं उनको चेक करना, और स्टाइलिश का काम होता है मूव करना, मोशन करना, डाउनवर्ड और अपवर्ड मोशन में जो है मोशन करना। डिस्कॉज द इंडक्शन कॉइल, इसमें क्या होता है, एक इंडक्शन कॉइल लगा हुआ होता है to move in the magnetic field. और मैग्नेटिक फील्ड यानी कि इसमें एक परमानेंट मैग्नेट लगी हुई होती है जिसके कारण जो वोल्टेज है वो इंड्यूस्ड होता है। क्या होता है? वोल्टेज इंड्यूस्ड होता है। तो जो वोल्टेज इंड्यूस्ड हो रहा है उसको हम एम्पलीफाई कर सकते हैं, एम्पलीफाई करते हैं और रिकॉर्ड करते हैं। किस पर? मीटर पर। किस पर करते हैं? मीटर पर जो है हम इसको रिकॉर्ड करते हैं। एम्पलीफाइड भी करता है ये और रिकॉर्ड भी करता है, ठीक है। ये न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं देता है, ये सिर्फ एम्पलीफाइड और रिकॉर्ड करता है, ठीक है। तो जल्दी से सभी लोग आंसर दीजिए, which of the following is true about Tomlinson surface meter. पहला, ये एक मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट है, यह एक इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट है, यह एक मैकेनिकल ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है, या ये ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है। जल्दी बताइए टॉमलिंसन सरफेस मीटर क्या है? ए, बी, सी या डी? जल्दी जल्दी आंसर दीजिए सभी लोग, जल्दी जल्दी सभी लोग आंसर दीजिए। इसका आंसर क्या होगा? ए, बी, सी या डी? ये वीडियो सिर्फ उन्हीं के लिए है जो लाइव देख रहे हैं, जो बाद में देखेंगे उनके लिए ये वीडियो प्राइवेट कर दी जाएगी। सभी लोग स्क्रीनशॉट लेते जाइए, पीडीएफ किसी को नहीं मिलेगी। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा, ए, बी, सी या डी? सभी लोग जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। टॉमलिंसन सरफेस मीटर क्या है? मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट है, इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट है, या मैकेनिकल कम ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है, या ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है? जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा, ए, बी, सी या डी?
इसका आंसर होगा सी। टॉमलिंसन सरफेस मीटर क्या है? ये एक मैकेनिकल और ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है। क्या है? मैकेनिकल और ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है। इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट कौन सा है? जल्दी बताइए। इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट, इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट कौन सा होता है? अभी हमने स्टाइलिश प्रोब इंस्ट्रूमेंट पढ़े तीनों, तो इसमें से जो इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट होता है वो कौन सा होता है? जल्दी बताइए क्या होगा इसका आंसर। इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट बिल्कुल सही है, टेलीसर्फ सबसे पहले आंसर दिया है विवेकानंद वर्मा। ठीक है, इसका आंसर होगा टेलर हॉब्सन टेलीसर्फ, बिल्कुल सही आंसर दिया है। चलिए नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट है which of the following parameter is important for specifying surface roughness. Surface roughness के लिए सतह खुरदरापन निर्दिष्ट करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पैरामीटर इंपॉर्टेंट है? जल्दी बताइए कौन सा पैरामीटर इंपॉर्टेंट है। Size of irregularity, spacing of irregularity, height of irregularity या height, spacing and forms of irregularities. जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। ए, बी, सी या डी। कौन सा पैरामीटर जो है इम्पोर्टेंट है अगर हम सरफेस रफनेस को टेस्ट कर रहे हैं तो? जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। ए, बी, सी या D. Size of irregularities, spacing of irregularity, height of irregularities, height, spacing and form of irregularities. जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। ए, बी, सी या डी। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। ए होगा, बी या सी या डी। हिंदी में अनियमितता का आकार, अनियमितता की दूरी या अनियमितताओं की ऊंचाई, ऊंचाई अंतर और अनियमितताओं का रूप। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा।
चलिए इसका आंसर होगा D, height, spacing and form of irregularity. जो भी हिल्स और वैली, जो भी हाइट, ये जो हाइट है, ये जो स्पेसिंग है, इन सब में क्या करते हैं हम सरफेस रफनेस को टेस्ट करते हैं। ठीक है, जो भी हाइट और जो भी उनके बीच में स्पेस है उसको हम जो है इंस्ट्रूमेंट के द्वारा टेस्ट करते हैं, मेजर करते हैं। नेक्स्ट है surface produced by straight and cylindrical grinding tools tend to create which type of roughness. पहला है regularly spaced but directional roughness, regularly spaced but non directional roughness, या irregularly spaced but directional roughness, irregularly spaced but non directional roughness. जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। Surface produced by straight and cylindrical grinding tools tend to create which type of roughness. कौन से टाइप का रफनेस जो है स्ट्रेट और सिलेंड्रिकल ग्राइंडिंग टूल्स क्रिएट करता है? जल्दी बताइए इसका आंसर। ए, बी, सी या डी। सीधे और बेलनाकार पीसने वाले औजारों द्वारा निर्मित सतह किस प्रकार का खुरदरापन पैदा करती है? जल्दी बताइए इसका आंसर और स्क्रीनशॉट लेते जाइए। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। चलिए इसका आंसर होगा irregularly spaced but directional roughness. Grinding tools के लिए जो सर स्पेस क्या होगा, इरेगुलर होगा, लेकिन जो रफनेस होगी वो क्या होगी, डायरेक्शनल रफनेस होगी। अगर हम इसमें ग्राइंडिंग टूल की जगह अगर हम बोरिंग टूल की बात करें, बोरिंग टूल्स की बात करें तो क्या होगा, इरेगुलरली स्पेस्ड होगा, लेकिन इसमें क्या होगा, नॉन डायरेक्शनल रफनेस होगी। क्या होगी, नॉन डायरेक्शनल रफनेस होगी। अगर हम बोरिंग टूल्स की बात करें, ग्राइंडिंग टूल में तो रफनेस जो होगी वो डायरेक्शनल होगी, लेकिन जो बोरिंग टूल्स होगी उसमें क्या होगा, नॉन डायरेक्शनल रफनेस होगी। ठीक है।
नेक्स्ट है माइक्रोमीटर। तो माइक्रोमीटर कुछ इस टाइप से होता है। माइक्रोमीटर इसमें जो है फ्रेम लगा हुआ होता है जो यू शेप का होता है, यू शेप का जो फ्रेम होता है वो लगा हुआ होता है, ठीक है। तो माइक्रोमीटर से याद आया, माइक्रोमीटर का जल्दी से जल्दी से इसका आंसर बताइए, माइक्रोमीटर का जो लीस्ट काउंट होता है वो क्या होगा? स्क्रीनशॉट आपने नहीं लिया है? कौन से क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट नहीं लिया है? कौन से क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट नहीं लिया है? जल्दी से ले लीजिए स्क्रीनशॉट। बिल्कुल सही आंसर दिया है Shivam Singh, micrometer least count. ले लिया स्क्रीनशॉट, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जिसने भी नहीं लिया है स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लीजिए स्क्रीनशॉट। सभी ने बिल्कुल आंसर सही दिए हैं, 0.01 mm। हाँ, आपने भी राइट ही दिया है आंसर, बोल रही हूँ ना सबने राइट दिया है आंसर, ठीक है। तो इसमें यू शेप की क्या लगी होती है, एक फ्रेम लगी हुई होती है, इसमें एक एनविल लगा हुआ होता है, एक स्पिंडल लगा हुआ होता है, ये एक स्लीव लगी हुई होती है जो मेन स्केल्स के साथ होती है, यहाँ पर एक लॉक लगा हुआ होता है, थिम्बल जो, अ, वर्नियर स्केल के साथ लगा हुआ होता है, और एक लास्ट में क्या लगा हुआ होता है, इसमें एक रैचेट नॉब लगा हुआ होता है, ठीक है। तो जल्दी से बता दीजिए माइक्रोमीटर में कौन से पार्ट अवेलेबल हैं, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, रैचेट, एनविल, थिम्बल या ऑल ऑफ दीज। अभी हमने जो है व्यू देखा था माइक्रोमीटर का, हर पिक्चर्स के पीछे जो है एक लॉजिक होता है, आप लोग ध्यान से देखा कीजिए, ठीक है। तो जल्दी से आंसर दीजिए, इसका आंसर क्या होगा, ए बी सी या डी। आज जो metrology क्लास है बिल्कुल आज वायरल कर दो आज क्लास, तो आपकी कल से क्लास बिल्कुल कंटिन्यू चलने वाली है इंडस्ट्रियल और metrology की। थोड़ी मेहनत आप भी कीजिए शेयर करने में, थोड़ी मेहनत हम भी करेंगे।
ठीक है, जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। माइक्रोमीटर में कौन से पार्ट्स अवेलेबल होते हैं? ए, बी, सी या डी, जल्दी बताइए। इसमें क्या होता है, माइक्रोमीटर में रेचेट भी लगा हुआ होता है, एनविल भी होता है, थिम्बल भी होता है। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑल ऑफ दीज होगा इसका आंसर। जिसने भी डी आंसर दिया है बिल्कुल सही आंसर दिया है। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है एंगुलर मेजरमेंट। ठीक है, एंगुलर मेजरमेंट, एंगुलर मेजरमेंट जो है कोणीय माप यंत्र, कोणीय माप यंत्र जो है हम कई तरीके से कर सकते हैं। इसमें जो है बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट हैं। ठीक है, angular measurement, angular measurement instrument कौन-कौन से होते हैं इनके बारे में हम सब डिटेल से जानेंगे कि एंगल गेज क्या होता है, एंगल डेकर क्या होता है, ऑटोकॉलीमेटर क्या होता है, बेबल प्रोटेक्टर क्या होता है, क्लाइनोमीटर क्या होता है और साइन बार क्या होता है। ठीक है, इनको हम वन बाय वन जो है डिस्कस करेंगे। तो जो एंगल गेज होता है, एंगल गेज होते हैं वो कुछ इस टाइप से होते हैं। कई सारे एंगल गेज बनाए जाते हैं। ये देखिए, इस कुछ, अ, जो है ट्रायंगुलर शेप के होते हैं, कुछ जो है इस शेप के होते हैं। ठीक है, ये जो है व्यू है एंगुलर एंगल गेज का। ठीक है, एंगल गेज। नेक्स्ट है एंगल गेज होता क्या है, इसके बारे में हम जानेंगे। एंगल गेज क्या होता है, तो angle gauge are made of hardened steel. जो एंगल गेज होता है वो क्या होता है, एक हार्डन स्टील का बना हुआ होता है। फॉर मेजरिंग एंगल, इसमें हम एंगल को मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं। और एंगल गेज जो होते हैं वो साइन बार से मोर एक्यूरेट होते हैं। क्या होते हैं? एक्यूरेट होते हैं। ठीक है, किससे होते हैं? साइन बार से बहुत ही ज़्यादा क्या होते हैं? एक्यूरेट होते हैं। They are enables to measure any angle between 0 degree and 360 degree with an accuracy of 0.5 to 0.25 second.
किसके साथ? जो कोण गेज होता है, कोण गेज एक कठोर स्टील से बना हुआ होता है। कोणों को मापने के लिए साइन बार की तुलना में कोण गेज अधिक सटीक होते हैं, एक्यूरेट होते हैं। ये जो है ज़ीरो पॉइंट से ज़ीरो पॉइंट फाइव से ज़ीरो पॉइंट टू फाइव सेकेंड की सटीकता के साथ ज़ीरो डिग्री और थ्री सिक्सटी डिग्री के बीच किसी भी कोण को मापने में क्या होते हैं, सक्षम होते हैं। ठीक है, क्या होते हैं, सक्षम होते हैं। तो यही होता है हमारा एंगल गेज। ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट देखेंगे एंगल देखकर क्या होता है। एंगल देखकर ये आप देख रहे होंगे इमेज, ये कुछ एंगल देखकर का जो है इमेज है। इसमें भी हम क्या करते हैं, एंगुलर मेजरमेंट करते हैं, किसी एंगल का मेजर करते हैं। तो हम इसका जो है वर्किंग समझ लेते हैं, इसकी वर्किंग कैसे होती है। यहाँ क्या लगा हुआ होता है, एक लैंप। क्या लगा है यहाँ पर, एक लैंप लगा है। ठीक है, लैंप से क्या होगा, जो लाइट होगी वो ट्रांसफ़र होगी, लाइट एमिट होगी, कहाँ होगी, प्रिज्म पर। ये क्या है, एक प्रिज्म लगा हुआ है। क्या लगा है, प्रिज्म। ठीक है, जो लैंप होगा, लैंप क्या करेगा, लाइट को क्या करेगा, ट्रांसफ़र करेगा, एमिट करेगा, कहाँ पर, प्रिज्म पर। प्रिज्म पर क्या करेगा, एमिट करेगा। फिर जो प्रिज्म से जो भी लाइट जो होंगी वो रिफ्लेक्ट होके कहाँ आएंगी, नीचे। कहाँ आएंगी, नीचे आएंगी। ठीक है, नीचे क्या लगा है, एक कॉलीमेटिंग ऑब्जेक्टिव लेंस। तो कॉलीमेटिंग ऑब्जेक्टिव लेंस इसमें जो है मेन रोल इसी का है, जो है कॉलीमेटिंग ऑब्जेक्टिव लेंस। ठीक है, ये पूरा काम इसी का है, इसी पर पूरा बेस्ड है कॉलीमेटिंग ऑब्जेक्टिव लेंस। ये क्या है, हमारा वर्क पीस लगा है। क्या लगा है, वर्क पीस लगा है। ये क्या है, थोड़ा सा टिल्ड है। जो हमारा वर्क पीस है वो क्या है, टिल्ड है। तो जो हमारी रिफ्लेक्ट होकर जो भी प्रिज्म से जो भी रेज आ रही है, लाइट आ रही है, वो क्या होगी, इससे रिफ्लेक्ट होकर इसके द्वारा कॉलीमेटिंग ऑब्जेक्टिव लेंस के जो वर्क पीस है उससे रिफ्लेक्ट होकर कहाँ जाएगी, ऊपर। यहाँ जाएगी। यहाँ क्या लगा है, एक ग्लास स्क्रीन लगी हुई हुई है जिसको हम ग्रेटिकुले बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ग्रेटिकुले बोलते हैं। एक यहाँ पर इल्यूमिनेटेड स्केल लगा हुआ होता है, हाफ पार्ट जो भी प्रिज्म के नीचे वाला हाफ पार्ट होता है उसमें एक इल्यूमिनेटेड स्केल लगा हुआ होता है और अदर साइड एक क्या लगा हुआ होता है, एक डेटम स्केल। ये लिखा है डेटम स्केल। ठीक है, एक साइड क्या है, इल्यूमिनेटेड स्केल लगा हुआ है और दूसरी साइड क्या है, एक डेटम स्केल लगा हुआ है, जिसकी सहायता से हम ऊपर जो हम माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, इसकी रीडिंग ले सकते हैं। ठीक है।
ये तो है हमने इसके वर्क जो है वर्किंग क्या है हमने समझ ली। अब हम देखते हैं इसमें जो है वर्क पीस, इसमें जो है हम जो जिस वर्क पीस का हमें एंगुलर मेजरमेंट करना होता है उसको हम डायरेक्ट नहीं रखते हैं। क्या करते हैं, डायरेक्ट नहीं रखते हैं, एक स्टैंडर्ड वर्क पीस को इसी के जैसे एक वर्क पीस को क्या करते हैं यहाँ पर हम सेट करते हैं। क्या करते हैं, सेट करते हैं। सेट करने के लिए यहाँ पर क्या होना चाहिए, ये जो हमारा इल्यूमिनेटेड स्केल और यहाँ पर जो डेटम स्केल है इन दोनों को हम सेट करते हैं। कहाँ सेट करते हैं, इन दोनों को हम ज़ीरो पर सेट करने के लिए ये यहाँ पर स्टैंडर्ड वर्क पीस लगा देते हैं। स्टैंडर्ड वर्क पीस लगा देते हैं। यहाँ पर हम जीरो जीरो जो है उस पर सेट करते हैं। फिर इसको सेट करने के बाद, सेट करने के बाद इसी को डिस्प्लेस करके जिस वर्क पीस को हमें मेज़र करना होता है उसी को हम क्या करते हैं, इसकी जगह रिप्लेस कर देते हैं। ठीक है, उसी की जगह हम क्या करते हैं, रिप्लेस कर देते हैं। बिल्कुल उसी जगह पर रखना है जहाँ जैसे हमने रिप्लेस किया है वैसे ही हमें रखना है, क्योंकि हमने इसको क्या कर लिया, ज़ीरो पर सेट कर लिया। ठीक है, ज़ीरो पर सेट कर लिया। फिर हमने इसमें वर्क पीस को रख दिया तो जो लैंप है, लैंप से यहाँ से जो है लाइट जो है ट्रांसफ़र हुई, फिर प्रिज्म से क्या हुई, नीचे की ओर रिफ्लेक्ट हुई, कहाँ पर, कॉलिमेटिंग ऑब्जेक्टिव लेंस पर। तो ऑब्जेक्टिव लेंस के नीचे जो वर्क पीस है फिर उससे जो है रिफ्लेक्ट होकर कहाँ दिखेगी हमें, माइक्रोस्कोप में। कहाँ दिखेगी हमें रीडिंग, माइक्रोस्कोप में रीडिंग दिखेगी। ठीक है, जो हमने ज़ीरो पर सेट किया, मान लिया हमने ज़ीरो पर कहाँ किया, ज़ीरो पर कहाँ किया सेट, ट्वेंटी पर सेट किया। ठीक है, कुछ इस तरह से दिखेगा। जो हमारा इंटरसेक्शन पॉइंट होगा, क्या होगा, इंटरसेक्शन पॉइंट। ये जो पॉइंट आपको दिख रहा है यहाँ से माइक्रोस्कोप और ये जो हमारी डेटम स्केल है, ये वाला पॉइंट, कौन सा पॉइंट, ये वाला पॉइंट इंटरसेक्शन, जिसकी जिसमें हम क्या सक, क्या कर सकते हैं, माइक्रोस्कोप से रीडिंग लिख सकते हैं। ठीक है, इंटरसेक्शन पॉइंट पर माना हमने ज़ीरो रीडिंग को ट्वेंटी पर सेट किया, ठीक है, ट्वेंटी पर सेट किया, फिर जो हमने वर्क पीस को रिप्लेस किया, फिर यहाँ से जो लाइट जो है ट्रांसफ़र हुई प्रिज्म के द्वारा, फिर रिफ्लेक्ट हुई, रिफ्लेक्ट के द्वारा यहाँ पर तो हमने ट्वेंटी पर सेट किया, तो ठीक है ट्वेंटी पर सेट किया। फिर जब हमने वर्क पीस का एंगल निकाला तो जो है यहाँ से रिफ्लेक्ट होगा तो ट्वेंटी पर हमने सेट किया, लेकिन यहाँ पर हमें जो है माइक्रोस्कोप पर क्या है, माइक्रोस्कोप पर फोर्टी पर।
क्या हुआ, माइक्रोस्कोप पे हमें 40 पर दिखा, ठीक है। तो एंगुलर मेजरमेंट करने के लिए जो हमारा 40 और जो हमने ज़ीरो रीडिंग सेट की, तो 40 ज़ीरो रीडिंग हमने कितनी सेट की, 20 पर सेट की, तो इन दोनों का डिफरेंस निकालकर हम मिनट में लेंगे, ठीक है। 40 माइनस 20 कितना लिया था हमने, ज़ीरो रीडिंग 20 ली थी, एज्यूम किया था, ये कोई वो नहीं है, एक्यूरेट नहीं है कि हम 20 ही लेंगे, ये सिर्फ हमने एज्यूम करने के लिए, समझाने के लिए 20 लिया है। तो 40 माइनस 20, तो 40 माइनस 20 यानी कि 20 मिनट। तो ये आ गया हमारा एंगुलर मेजरमेंट। कुछ इस तरीके से जो है हम मेजरमेंट करते हैं एंगल देखकर में। अगर हमें स्लोप एंगल निकालना हो तो मैं वही बता रही हूँ कि एंगल को कैसे फाइंड करेंगे। एंगल को कैसे फाइंड करेंगे, पहले हम इसको क्या करेंगे, देखिए फिर से समझिए इसको। ये क्या है, लैंप लगा हुआ है, लैंप लगा है, इससे क्या होगा, जो लाइट होगी वो ट्रांसफ़र कहाँ होगी, प्रिज्म पर, ठीक है, प्रिज्म पर ट्रांसफ़र होगी। फिर ये रिफ्लेक्ट होकर नीचे जाएगी कॉलीमेटिंग ऑब्जेक्टिव लेंस से। यही इसका मेन रोल होता है, कॉलीमेटिंग ऑब्जेक्टिव लेंस का इसमें बहुत ही मेन रोल होता है। ये पूरा वर्क इसी पर जो है वर्क करता है। फिर ये रिफ्लेक्ट होकर कहाँ जाती है, माइक्रो, यहाँ जो डेटम स्केल लगा हुआ होता है यहाँ हमें रीडिंग दिखती है, ठीक है। ये सिर्फ लाइन नहीं है, यहाँ पर एक स्केल लगा हुआ होता है जिसमें हमें रीडिंग दिखती है माइक्रोस्कोप से, ठीक है। माइक्रोस्कोप से हम जो है रीडिंग को देख सकते हैं, रीडिंग को मेज़र कर सकते हैं, ठीक है। तो जो हमारा वर्क पीस है, वर्क पीस को जो है हम डायरेक्ट नहीं रखते हैं, ठीक है। जो वर्क पीस को हमें मेज़र करना होता है या एंगुलर मेजरमेंट करना होता है उसको हम डायरेक्ट नहीं रखते हैं, उसकी जगह हम स्टैंडर्ड या डबिंग वर्क पीस रखते हैं, ठीक है। डबिंग वर्क पीस रखते हैं, क्यों रखते हैं, क्योंकि, क्योंकि हमें जो है अपने इंस्ट्रूमेंट को क्या करना है, ज़ीरो रीडिंग पर सेट करना है। क्या पता वो जो है हम डायरेक्ट इंस्ट्रूमेंट रख दें और वो किसी रीडिंग पर जो है आ, किसी और रीडिंग पर जो है सेट हो और फिर हमारा जो इंस्ट्रूमेंट जो है वो गलत रीडिंग देगा, तो हमारा जो, जो भी हम मेज़रमेंट या जो भी प्रोडक्शन कर रहे हैं वो हमारी गलत हो जाएगी, होगी गलत कि नहीं होगी, ठीक है। तो इसलिए हम जो है पहले स्टैंडर्ड वर्क पीस रखते हैं या डबिंग पीस भी बोल बोल सकते हैं। तो इसमें क्या करते हैं, इसमें एक वर्क पीस रखते हैं जिससे लाइट एमिट रिफ्लेक्ट होकर ऊपर की ओर जाती है, जिसमें हम माइक्रोस्कोप की सहायता से देख सकते हैं। इसमें एक डेटम स्केल लगा हुआ होता है, एक इल्यूमिनेटेड स्केल लगा हुआ होता है। ये वाला पॉइंट जो आप देख रहे हैं ये स्केल का, ये माइक्रोस्कोप का और ये वाला डेटम स्केल का जो पॉइंट है यहाँ से हम देख सकते हैं। तो ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट है इसी से हम रीडिंग नोट करते हैं, ठीक है। तो अब हमने क्या किया, जो हमने work piece standard work piece लिया उसको हमने ज़ीरो पर सेट कर दिया, ठीक है, ज़ीरो पर सेट कर दिया। तो ज़ीरो पर सेट कर दिया, ज़ीरो पर सेट कर दिया यानी कि मान लो हमने ट्वेंटी पर उसको दोनों पर सेट कर दिया, ठीक है। जो इल्यूमिनेटेड स्केल है उसको भी हमने ट्वेंटी पर सेट कर दिया और जो हमारा डेटम स्केल है उसको भी हमने किस पे ट्वेंटी पर सेट कर दिया, ठीक है। दोनों पर ट्वेंटी पर सेट हो गया और हमने जो इंस्ट्रूमेंट, जो भी हमने work piece standard work piece लगाया था उसको हमने रिमूव करके उसको डिप्लेस करके जो हमें जिस इंस्ट्रूमेंट जिस वर्क पीस को जो भी हमें मेजर मेज़र करना है, एंगल मेज़र करना है, तो उसको हम डिस्प्लेस करके इसकी जगह रख देंगे, ठीक है। तो फिर वही पूरे प्रोसेस होगी, लैम्प से लाइट क्या होगी, एमिट होगी, ट्रांसफ़र होगी प्रिज्म पर, फिर नीचे आएगी कॉलिमेटिंग ऑब्जेक्टिव लेंस पर, फिर रिफ्लेक्ट होकर ऊपर जाएगी, ठीक है, रिफ्लेक्ट होकर ऊपर जाएगी। हमने ट्वेंटी पर सेट किया लेकिन हमें किस पर दिख रहा है, फोर्टी पर। जो हमारी रीडिंग आ रही है वो किस पर आ रही है, फोर्टी पर। तो जो जीरो रीडिंग तो हमारी ट्वेंटी थी और हमें दिख किस पे रहा है, इंटरसेक्शन पॉइंट फोर्टी पर दिख रहा है, ठीक है। तो जो डिफरेंस होगा, जो भी डिफरेंस होगा स्टैंडर्ड वर्क पीस का, डबिंग वर्क पीस का और रियल वर्क पीस का, जिसका हमें एंगल मेजर करना है, ठीक है, तो फोर्टी माइनस ट्वेंटी यानी कि ट्वेंटी मिनट। एंगुलर मेजरमेंट हम मिनट में जो है मेजर करते हैं, तो कितना आ गया हमारा, ट्वेंटी आ गया, ठीक है। अब समझ में आया कि हम एंगल को इसमें कैसे फाइंड करते हैं। किसका क्वेश्चन था, सिद्धार्थ श्रीवास्तव। समझ में आया, समझ में आया एंगल कैसे मेजर करेंगे एंगल डेकर में, सिद्धार्थ श्रीवास्तव, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे। अब हम इसकी वर्किंग समझ लेते हैं। वर्किंग क्या होती है, वर्किंग में क्या दिया है, angle decker, this is also type of autocollimator, यह एक ऑटोकॉलीमेटर की तरह होता है, ठीक है। An angle decker is a type of optical instrument. क्या होता है, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होता है।
Used for angular measurement, किसके लिए यूज करते हैं हम? एंगुलर मेजरमेंट के लिए यूज करते हैं। It has a light small scale that lies focal plane of the collimating objective lens. Collimating objective lens के ऊपर जो इल्यूमिनेटेड स्केल और जो डेटम स्केल है उसको लगाकर, तो जो स्केल होता है is the normal position is out of view of the microscope eyepiece. Microscope में हम क्या कर रहे थे अभी देख रहे थे, जो रीडिंग है हम माइक्रोस्कोप में देख सकते हैं। जो इल्यूमिनेटेड और जो डेटम स्केल लगा हुआ होता है उनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट होता है उसको हम माइक्रोस्कोप में देख सकते हैं। तो एंगल डेकर क्या होता है, यह भी ऑटोकॉलीमेटर का प्रकार होता है। एंगल डेकर एक प्रकार का ऑप्टिकल उपकरण है जिसका उपयोग कोणीय माप के लिए किया जाता है। इसमें एक हल्का छोटा पैमाना होता है, स्केल होता है, जो कॉलीमेटिंग ऑब्जेक्टिव लेंस के फोकल प्लेन पे होता है। सामान्य स्थिति में पैमाना देखने से बाहर होता है। Microscope, microscope eyepiece, microscope eyepiece, ठीक है। माइक्रोस्कोप में हम क्या करते हैं, देख सकते हैं इस रीडिंग को, ठीक है। ये है ऑटोकॉलीमेटर। नेक्स्ट है ऑटोकॉलीमेटर। एंगुलर मेजरमेंट में एंगल गेज पढ़ा हमने, फिर हमने जो है एंगल डेकर पढ़ा, ठीक है। तो अब हम क्या पढ़ेंगे, ऑटोकॉलीमेटर। ऑटोकॉलीमेटर क्या होता है समझते हैं। ऑटोकॉलीमेटर, इसमें बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट हैं, तो आप किसी में कंफ्यूज मत होइए कि किसी में क्या करना है, किसमें किस लिए यूज़ होता है, एंगुलर मेजरमेंट किस लिए यूज़ होता है, सरफेस रफनेस के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ होता है, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं ऑटोकॉलीमेटर। तो ऑटोकॉलीमेटर में क्या होता है, पहले हम इसके जो है लेबलिंग समझ लेते हैं। तो इसमें एक लैंप लगा हुआ होता है, ठीक है, ऊपर की साइड एक लैंप लगा हुआ होता है, एक टारगेट ग्रेटिकुले लगा हुआ होता है। टारगेट ग्रेटिकुले क्या करता है, ये जो लाइट रिफ्लेक्ट, जो भी लाइट ट्रांसफ़र हो रही है उसी को टारगेट करके इस पर जो है लाइट को ट्रांसफर, ट्रांसफ़र करना, ठीक है, टारगेट करना, जिस पर हमें, जिस वर्कपीस पर, जो भी हमें मटेरियल पर हमें।
टारगेट करना हो लाइट को, उसी पर हम क्या करेंगे, इसमें टारगेट ग्रेटिकुले लगाते हैं। उसी फोकस पे करना हो, उसी टारगेट पर, उसी वर्क पीस पर जब हमें जो है रिफ्लेक्ट राइट जो भी लैम्प से लाइट रेज होती हैं उनको रिफ्लेक्ट कराना हो, ठीक है, टारगेट ग्रेटिकुले का यूज़ करते हैं। फिर इसमें लगा हुआ होता है एक बीम स्प्लिटर। बीम स्प्लिटर क्या होता है, ये जो लाइट आ रही है उसको 90 डिग्री पर क्या करना, ट्रांसफ़र करवाना, ठीक है। जो बीम स्प्लिटर आ रही, जो भी लाइट रेस आ रही है, बीम स्प्लिटर का काम क्या होता है, इन लाइट रेस को 90 डिग्री पर ट्रांसफ़र करवाना, ठीक है, ट्रांसफ़र करवाना। फिर इसमें क्या लगा हुआ होता है, एक ऑब्जेक्टिव लेंस। क्या लगा हुआ होता है, एक ऑब्जेक्टिव लेंस लगा हुआ होता है। जो भी हमारी लाइट रेस आ रही हैं, जो भी 90 डिग्री से, जो भी बीम स्प्लिटर से रिफ्लेक्ट होकर 90 डिग्री पर ऑब्जेक्टिव लेंस का काम क्या होता है, इस पर फोकस कराना, ठीक है। ऑब्जेक्टिव लेंस का काम क्या होता है, फोकस कराना। फिर ये क्या है, हमारा वर्क पीस लगा हुआ है। क्या लगा है, वर्क पीस लगा है। एक यहाँ पर सेटिंग ग्रेटिकुले है। सेटिंग ग्रेटिकुले क्या होता है, ये जो पूरा होल प्रोसेस है उसको सेट करना, ठीक है। सेटिंग ग्रेटिकुले का काम क्या होता है, इस पूरी प्रोसेस को सेट करना। और जो माइक्रोमीटर, यहाँ माइक्रोमीटर लगा हुआ होता है जिससे हमें रीडिंग मिलती है। और यहाँ पर ये क्या है, माइक्रोस्कोप लगा है। ये भी जो प्रोसेस हो रही है यहाँ पर हमें जो रीडिंग है वो उभरी हुई दिखती है, ठीक है। और हम इसको माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। क्या कहते हैं, माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। तो ये तो इसकी हमने जो है लेवलिंग समझ ली कि क्या क्या है, कौन सा पार्ट्स क्या है। अब हम देखेंगे इसकी वर्किंग क्या है, ठीक है। इसमें क्या है, एक लैंप लगा है। लैंप क्या करता है, जो लाइट रेज होती हैं उनको यहाँ ला रहा है लाइट रेज। और फिर ये यहाँ पे क्या है, एक टारगेट ग्रेटिकुले लगा है, ठीक है, टारगेट ग्रेटिकुले लगा है जिससे जो भी लाइट रिफ्लेक्ट होकर या लाइट जो भी लैम्प से आ रही है उसको टारगेट कराना बीम स्प्लिटर पर। क्या कराना, टारगेट टारगेट कराना बीम स्प्लिटर पर, ठीक है। बीम स्प्लिटर क्या करता है, 90 डिग्री पर ऑब्जेक्टिव लेंस पर जो है जो भी लाइट रेज आ रही है उसको इस पर ट्रांसफ़र करना और इस पर फोकस करा के इस पर जो वर्क पीस है उस पर इसका काम करता है। बीम स्प्लिटर सीधे 90 डिग्री पर क्या करता है, ऑब्जेक्टिव लेंस पर लाइट रेज को ट्रांसफ़र करता है।
इसमें भी हम क्या करते हैं, इसमें भी जो है हम ओरिजिनल वर्क पीस नहीं लगाते हैं। जो भी हमें वर्क मेजरमेंट, जो भी एंगुलर मेजरमेंट करना होता है, ठीक है, एंगुलर मेजरमेंट करना होता है, उसमें हम क्या करते हैं, स्टैंडर्ड वर्क पीस लगाते हैं, ठीक है। जो भी स्टैंडर्ड वर्क पीस लगाते हैं, रियल वर्क पीस नहीं लगाते हैं, ठीक है। स्टैंडर्ड वर्क पीस लगाते हैं, रियल वर्क पीस नहीं लगाते हैं। पहले हम इसको सेट कर देते हैं, फिर इस पूरे जो है जो भी हमारी प्रोसेस है उसको सेट कर देते हैं। ये देखिए आप जो है सॉलिड जो लाइन है वो आप देख रहे होंगे, सॉलिड लाइन और एक होगी डॉट डॉट लाइन, ठीक है। एक है सॉलिड लाइन जो बिल्कुल जो है लाइन जा रही है, एक है डॉटेड लाइन, ठीक है। तो जो सॉलिड लाइन है वो क्या कर रही है, ऑब्जेक्टिव लेंस जो हमारा स्टैंडर्ड है, स्टैंडर्ड मेजरमेंट जो भी हमने किया है वो हमने क्या किया है, सीधा लगाया है स्टैंडर्ड मेजरमेंट को। जो हमारी सॉलिड लाइन है वो सीधे इस पर रिफ्लेक्ट होकर क्या हो रही है, वापस जा रही है। ये आप दो एरो देख रहे होंगे, यहाँ से ये जा रही है और सीधे जो वर्क पीस से रिफ्लेक्ट होकर क्या हो रही है, वापस आ रही है, ठीक है। तो और डॉटेड लाइन क्या है, डॉटेड लाइन डॉटेड लाइन क्या है, जो भी स्टैंडर्ड वर्क पीस को लगाकर जो भी हमने टिल्ड वर्क पीस को लगाया है, डिस्प्लेस्ड किया है, ठीक है, जो भी वर्क पीस को लगाया है स्टैंडर्ड वर्क पीस को डिस्प्लेस करके कुछ टिल्ड पर, तो यहाँ पर क्या है, डॉट डॉट करके जो है लाइट क्या हो, जो डॉट डॉट करके जो लाइट है वो रिफ्लेक्ट होकर कहाँ दिखेगी हमें, माइक्रोस्कोप पर दिखेगी।
चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और वीडियोस को शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और वीडियोस को शेयर करें।
चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और वीडियोस को शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और वीडियोस को शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और वीडियोस को शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल।